Hello dear students, आज मैं discuss करांगी coefficient of correlation नो फाइड आट करनदा, next method, Carl Pearson's Coefficient of Correlation. Coefficient of Correlation, Carl Pearson's Coefficient of Correlation method, इसनों आसी covariance method भी बोल दें, product moment method भी कहा जानदा. This method is mathematical method of measuring correlation and this is the best method. इन्हों उसी कड़न ले दो यूज का दियां तंगाना, first है by direct method, second है by shortcut method, सबतों पहला पाकर आँगे by direct method. Direct method दा formula की है, r is equal to summation xy over under root summation x square into summation y square. x दा मतलब की है, x minus x bar, x दे विच्चो x दा mean minus किता हुए, y दा मतलब की है, small y, y minus y bar. ता इसनों सी कर दियां, एक example लेके, तो अन्हों दिखोनें किस तरह ही खड़ा जानदा. सानों दित्ता हुएंगे, दो विखेबल जित्ते ने x दे y, x दित्ता हुए, y दित्ता हुए, तो अन्हों कियांगे find Carl Pearson's coefficient of correlation. ता तुसी की करना, सब तो पहला आपां, टोटल करांगे, इनना सारे x दा, एवन कि समेशन x is equal to 140, जो देना टोटल किता है, तो 140 आगया, y दा टोटल किता आपां, समेशन y is equal to 49. फॉस्ट आपां करांगे, mean करना है, x दा में में करना है, y दा में में करना है, mean करन दा method किया है, total of all items over number of items, ता इनना टोटल किता है, फार्मूला है, x बार is equal to summation x over n, summation x करना किता है, 140 over number of items, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तरको 7 items ने, ता 140 over 7, ता 8 divided करके आगया, 20, ता x दा में आगया, 20, इसे दर आपांगे, y दा में करना है, summation y over n, summation y means sum of all items, sum of all items कितना है, 49, ता 49 over number of items, n means number of items, number of items again 7, over 7 लगया, ता y means आगया, 7, असी करना किया है, x वाले जो है items, ओधे विचो x दा में माइनस करांगे, y वाले दे विचो, असी y दा में माइनस करांगे, पहरेला x दे विच्छों, असी x दा mean, x दा mean की हिना है असी? 20, ता एदे विच्छों, सारे विच्छों असी 20 मैंनस करांगे, 5-20, minus 15, 10-20, minus 10, 15-20, minus 5, 20-20, 0, 25-20, plus 5, 30-20, plus 10, and 35 minus 20 15 तो यदो भी आसी x दे विचो, x दा mean minus कर दिया है जब y दे विचो, y दा mean minus कर दिया है, ता it should always be equal to 0 यदा जो जड़ा 0 होना जरूर है यदा देखाएं करके, ता कि यह 0 बन 15, 10, 25 5, 30 plus निया 30 हो गया, तो minus निया किनिया हो गया, 15 10, 25 5, 30, minus 8 दे 30 ता यह हमेशा ही 0 होना जरूरी है यह तो डिस्वाल अचेक भी है भी तुसी कोई गल्द ता नहीं आपा सब्टरेक्ट कर लिया, तो यह दे विचो, y दा mean minus कर दिया, यह दा mean साट दिया है, यह 7 ता यह 2 चो 7 गे minus 5, 4 चो 7 गे minus 3, 7 minus 7 0, 9 minus 7 plus 2, 8 minus 7 plus 1 10 minus 7 plus 3, 9 minus 7 plus 2 तो यह भी इनन दा जोड़ी की आएगा इट शुद अल्वेश बी 0 चेक कर लो 5, 3, 8, minus 8 होगे plus दे किन्द होए 2, 1, 3, 3, 6, 2, 8 तो यह सम्दा सारा चेक भी नाल दी नाल हो जन्दा उस्तो बाद तो सिखी करना x वाली दा, x दा स्केर कर देना यह दो y दा, स्केर करना यह दो x दा स्केर करांगे 15 इन्टू 15 कित दा 225, 10 इन्टू 10 100, 5 इन्टू 5 25, 0 दा 0, सारा दा स्केर इसे तरह कर लिया तो इन्टा टोटल करांगे sum of all, summation x square is equal to, जो दो इन्टा टोटल किता 700 इसे तरह y दा स्केर करना 5 इन्टू 5 25, 3 इन्टू 3 9, 0 0 हो गया, 2 इन्टू 2 4, इसे तरह सारे दा स्केर किता तरह ए वाले साथे कुले, कॉलम बन गया तो इन्टा टोटल करांगे summation y square is equal to 52 जो टोटल किता, next step साथा है, इन्टा दोना दिसी multiplication करना है, x दे y 15 इन्टू 5 माइनस माइनस की हो जानगे, plus 75, 10 इन्टू 3, 30 माइनस माइनस, again, plus हो गया माइनस 5 इन्टू 0 0 नो किसे नो multiply कार दिया तो 0 हो जान दा, 0 नो 2 नो multiply किता, again, 0 5 प्लस नो plus नो multiply किता, plus या आईगा 5 इन्टू 1, 5 10 इन्टू 3, 30 15 इन्टू 2 । не हो गया, 30 अगे एना दा साब टोटल किता येवाद गया summation xy is equal to 170. साड़ा formula की सी? देखो, r is equal to summation xy over under root summation x square into summation y square. साड़े को ले r तिन्ने साड़े यूज होने ने? ता r जाए formula पहला लिख लिया आसे? r summation xy दी value किन ने आई हुई है? 170 उपार ली. अंडर root summation x square किन्ना है? 700 वो पार लिया. summation y square किन्ना है? 52 वो भी पार लिया सी. ता 170 उबर इन्ना दोना दी multiply किती. ता की बन गया है? 36,400. ते एदा अंडर root कर देया है? 170 उबर 190.78. 170 उद्वाइड किता 190.78 ना? ये बनके 0.891. उद्वाइड आर देडी value होगी. आर मीन्स coefficient of correlation. ता coefficient of correlation किन्ना आ गया? 0.891. इट मीन्स अब लिया गये? क्योंकि है 0.89 है. ता ऐसी बोलंगे? High degree of positive correlation. उद्वाइड पुच्छाओं के विसानुकि में पता लग होगी केडी degree है? ता एद ये आपड degrees भी तो अन्यमें दास देनी है. तुसी किस तरह लिखना? जे कर तो अड़ा जवाब प्लस बान होंदा, तो तो जीने में perfect positive correlation, जे माइनस बाना गया, ता perfect negative correlation. जे तो अड़ा answer 0.75 to 1. तो एदे विचकार विचकार होंदा, ता high degree of positive correlation. जे माइनस दा होंदा, ता high degree of negative correlation. जे तो अड़ा answer 0.25 तो, 0.75 to 1.75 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 to 2.75 to 1.75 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 to 1 दिखोंगे no correlation जा absence of correlation. हैं आज मैं दो स्वाल देते हैं नहीं प्रेक्टिस लहीं। जोना सॉल्व करके मैं वर्ड सेप करना फिर मैं दिखांगी तो उन्हों समझ आई कि नहीं है